नमस्कार दोस्तों, Shivratri का पर्व हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा मान्यता मानी जाती है और Shivratri के व्रत में बहुत सारी मनोकामना की पूर्ति की जाती है। अक्सर देखा जाता है कि Shivratri के दिन लोग बहुत ज़्यादा यत्न जत्न से पूजा करते हैं, लेकिन पूजा करने के कुछ नियम होते हैं। इस Shivratri पर यदि आप चाहते हैं कि बच्चों के अच्छे मार्क्स आए तो उसके लिए आप बच्चों से Shivratri का व्रत या फिर पूजा करने के लिए ज़रूर कहें। यदि वह आवाहन करते हैं तो वह इस पेपर में अच्छे मार्क्स से पास हो जाएंगे। और आवाहन करने के लिए, पूजा करने के लिए सही विधि का पता होना भी बहुत ज़रूरी है। यदि आप चाहते हैं कि सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप पंचामृत से ही भगवान शिव का अभिषेक करें। अक्सर देखा जाता है कि मनोकामनाएं बहुत सारी होती हैं, इच्छाएं इतनी होती हैं जिनकी पूर्ति नहीं हो सकती है, लेकिन भगवान शिव सभी भक्तों की मनोकामना पूर्ण करते हैं। लेकिन अक्सर देखा जाता है कि कभी शादी नहीं हो रही है या फिर संतान नहीं हो रही है या फिर शादी में रुकावटें हो रही हैं, तो उसकी वजह से आपके जीवन बहुत ज़्यादा रुकावटपूर्ण हो जाता है। भगवान शिव से यदि आप चाहते हैं कि आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाए और आपके जीवन में कोई परेशानी ना हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप Shivratri का ज़रूर फायदा उठाएं, क्योंकि सोमवार के दिन यदि Shivratri आती है तो और भी ज़्यादा लाभदायक पूर्ण होती है। लेकिन Shivratri चाहे किसी भी दिन पड़े, लेकिन आप यदि मन से पूजा करते हैं तो उसका फल आपको ज़रूर मिलता है। यदि आप पूजा करने के लिए जा रहे हैं तो दूध, दही, घी, शक्कर और शहद, इन 5 चीज़ों को मिक्स करके शिवलिंग का अभिषेक कीजिए। यदि आप इससे अभिषेक करते हैं तो अपनी जीवन में सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। और यदि आपका संतान सुख पाना चाहते हैं, आपको अब शादी के बहुत साल हो चुके हैं लेकिन आपको संतान सुख प्राप्त नहीं हुआ है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि भगवान शिव को इस Shivratri पर आप बेलपत्थर के पत्ते ज़रूर अर्पित करें और भगवान से यह कामना ज़रूर मांगे कि आपको इस साल वह संतान का सुख जरूर दे। यदि आपकी संतान सुख नहीं मिल पा रहा है तो उसके लिए एक आसान सा उपाय है, आप दूध में थोड़ी सी हल्दी मिक्स कर कर भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको जल्दी ही संतान सुख मिल जाएगा। और यदि आपके जीवन में बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं और जिन समस्या से आप लड़ लड़ कर थक चुके हैं तो आप महामृत्युंजय जप भी कर सकते हैं। यदि आप Shivratri के दिन महामृत्युंजय जप करते हैं तो जितने भी अकालित यानी कि जितनी भी परेशानियां आपके जीवन में है उन सभी परेशानियों से आपको जल्दी ही छुटकारा मिल जाएगा। तो ये है आसान से उपाय अपने जीवन को और अच्छा बनाने के लिए और पढ़ाई में अच्छे मार्क्स लाने के लिए। विद्यार्थियों के लिए भी यदि वह पंचामृत से अभिषेक करते हैं तो वह बहुत ज़्यादा लाभदायक होगा उनके लिए। यदि वह चाहते हैं कि इस साल उनके अच्छे मार्क्स से पास हो जाएं तो वह Shivratri पर अभिषेक करना बिल्कुल ना भूलें। और मेरी इस Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।